साथियों नमस्कार, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं दैनिक जीवन से संबंधित जूलॉजी या जंतु विज्ञान के कुछ टॉपिक्स के बारे में। हालांकि जो हमारा सिलेबस है RAS प्री 2023 का जो सिलेबस है उसमें विस्तार से इस बारे में नहीं बताया गया कि जंतु विज्ञान के कौन-कौन से टॉपिक्स हमारे सिलेबस में सम्मिलित, सम्मिलित हैं। केवल इतना बताया गया है दैनिक जीवन से संबंधित विज्ञान। तो दैनिक जीवन से संबंधित ये कुछ टॉपिक्स हैं जो जंतु विज्ञान के अंतर्गत आते हैं, जूलॉजी के अंतर्गत आते हैं, उनकी हम आज के क्लास में बात करेंगे। तो वो टॉपिक्स हैं, सबसे पहले हम देखेंगे जंतु जगत के वर्गीकरण के बारे में। अर्थात जितने भी जीव जंतु हमारे चारों ओर दैनिक जीवन में हमें दिखाई देते हैं, उन्हें किस किस वर्ग में हम रख सकते हैं, उन वर्गों की किस प्रकार की विशेषताएं हैं, इसके बारे में हम इस टॉपिक में देखेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे हमारे शरीर की जो मूलभूत इकाई है कोशिका, वो कोशिका क्या होती है, कोशिकाएं किस प्रकार से उत्तक और उत्तक फिर मिलकर अंगों का निर्माण करते हैं, कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। और मनुष्य में लिंग निर्धारण किस प्रकार होता है, अर्थात मेल फीमेल का जो निर्धारण होता है वो किस प्रक्रिया के द्वारा होता है। इसी तरीके से जूलॉजी से संबंधित या जंतु विज्ञान से संबंधित कुछ दैनिक जीवन की शाखाएं हैं, उनके बारे में भी हम आज की क्लास में बात करेंगे। तो आइए क्लास को प्रारंभ करते हैं सबसे पहले टॉपिक के साथ में, जो है जंतु जगत का वर्गीकरण। जंतु जगत के वर्गीकरण की यदि हम बात करें तो जंतु जगत के वर्गीकरण में हम पाएंगे कि संपूर्ण जो जंतु जगत है उसे कुछ प्रकार के संघों में बांटा गया है। अर्थात जितने भी जीव जंतु हमें हमारे चारों ओर हमारे परिवेश में दिखाई देते हैं, जंतु विज्ञान या जूलॉजी में उनको कुछ शाखाओं में बांट दिया गया है और इन शाखाओं को जंतु विज्ञान या जूलॉजी में क्या कहते हैं, फाइलम या संघ के नाम से जाना जाता है। इस प्रकार एक से लेके आगे की तरफ हम बढ़ते हैं जब संघ में या जंतु जगत में, तो ये सरल प्रकार से के जीवों से जटिल प्रकार के जीवों की ओर हम चलते जाते हैं। इसी प्रकार इनकी विशेषताएं भी सरल से जटिल की ओर बढ़ती जाती हैं। कौन-कौन से जीव सम्मिलित हैं वो तीसरी जो टेबल का तीसरा पार्ट है उसमें हम देखने वाले हैं। तो आइए बात करते हैं जंतु जगत के इन विभिन्न संघों की। सबसे पहले है प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ संघ के जो जीव जंतु हमें जो चारों ओर दिखाई देते हैं वो अत्यधिक सरल प्रकार के जीव जंतु होते हैं। एक कोशिकीय होते हैं, अर्थात इनका शरीर केवल एक कोशिका का बना होता है। इनमें तो जो चलन होता है, अर्थात ये जो मूवमेंट करते हैं इस वर्ग के जंतु, प्रोटोजोआ संघ के जो जंतु मूवमेंट करते हैं, वो इनके शरीर पर लगी हुई एक विशेष संरचना जिन्हें कशाभिक कहते हैं, इन कशाभिकाओं के द्वारा ये क्या करते हैं, चलन करते हैं या गमन करते हैं। अर्थात गमन के लिए जिस प्रकार से हमारे शरीर में हाथ पैर हमें दिखाई देते हैं, उस प्रकार के हाथ पैर इनमें नहीं दिखाई देते, केवल एक कोशिकीय इनका शरीर होता है। एग्जाम्पल की यदि हम बात करें तो अमीबा और पैरामेशियम इस प्रकार के जीवों के उदाहरण हैं जो हमें नग्न आंखों से दिखाई भी नहीं देते हैं।
उसके बाद इससे ऊपर का जो संघ है वो है पोरीफेरा। पोरीफेरा का जो शरीर होता है वो छिद्रयुक्त होता है, बाहर से ये कठोर दिखाई देता है, यानी कि बाह्य कंकाल जो होता है इनके शरीर पर वो क्या होता है, हार्ड होता है, ठोस होता है, कठोर होता है। इसी प्रकार अगला जो फाइलम है वो है सिलेंट्रेटा, और सिलेंट्रेटा में मुख्यतः समुद्री जो जीव हैं वो सम्मिलित हैं। एग्जाम्पल की यदि हम बात करें तो कोरल, हाइड्रा, जेलीफिश, एनिमोन और मूंगा, ये सभी किसके उदाहरण हैं, सिलेंट्रेटा वर्ग के उदाहरण हैं। तो ध्यान रखना है आपको, हाइड्रा के अलावा आप देख रहे हैं जेलीफिश, जो जेलीफिश से आप कंफ्यूज हो सकते हैं और आप सिलेंट्रेटा की जगह आप किस इस, इसको फिश का जो वर्ग है पीसीज, फिश से संबंधित या मछलियों से संबंधित जो वर्ग होता है जिसे पीसीज बोला जाता है, उस पीसीज में इसे गिन सकते हैं। लेकिन आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि जेलीफिश कौन से फाइलम में है, जेलीफिश सिलेंट्रेटा फाइलम में है, ना कि पीसीज फाइलम में। पीसीज फाइलम कौन सा है, मछलियों से संबंधित एक वर्ग है जिसे हम आगे क्लास में देखने वाले हैं। अगला है प्लेटी हेलमेंथीज वर्ग। प्लेटी हेलमेंथीज वर्ग में मुख्य रूप से लिवर फ्लूक, प्लेनेरिया और फीताकृमि, जिन्हें टैपवर्म के नाम से जाना जाता है, अर्थात छोटे-छोटे जो कीड़े होते हैं वो किस समूह में आते हैं, प्लेटी हेलमेंथीज में आते हैं। इसी प्रकार अगला समूह होता है हेल एसके हेलमेंथीज। एसके हेलमेंथीज में भी इसी प्रकार के कृमि या कीड़े आते हैं। उदाहरण है एस्केरिस, वाउचेरिया, एंट्रोबियस। ये ऐसा कीड़ा है जो सामान्यतः हम देखते हैं कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनके एनस या उनके गुदा में जो खुजली चलती है जिसे पिनवर्म या थ्रेडवर्म कहा जाता है, ये उसका कारण ये एस्केरिस वाउचेरिया एंटेरोबियस नाम का जीव ही होता है जो एस्के हेलमेंथीज संघ की श्रेणी में आता है। विशेषता की यदि हम बात करें तो ये एक लिंगी होते हैं। एक लिंगी का तात्पर्य क्या हो गया कि नर और मादा जो है वो उनमें विभेदीकृत इनको नहीं किया जा सकता, और इनका जो मुख और गुदा है अर्थात इस प्रकार का इनका जो शरीर है उनमें एक सिरा क्या होता है, मुख होता है, मुंह होता है, और एक सिरा क्या होता है, गुदा होता है। तो इनके शरीर को विभेद किया जा सकता है, एक सिरा को गुदा के रूप में और एक सिरा को मुख्य रूप में। एक एंड मुख होता है और एक एंड क्या होता है, इनका एनस होता है। उसके बाद अगली श्रेणी है एनिलिडा। एनिलिडा के जो एग्जाम्पल हैं जो हमें हमारे दैनिक जीवन में देखने को मिलते हैं वो है केचुआ और जोंक। ये किस श्रेणी में रखे जाते हैं, एनिलिडा श्रेणी में। ये भी एकलिंगी भी हो सकते हैं या उभयलिंगी भी हो सकते हैं, अर्थात एक ही जीव पर मेल और फीमेल ऑर्गन्स पाए जा सकते हैं या फिर मेल ऑर्गन और फीमेल ऑर्गन अलग-अलग जीव पे भी हो सकते हैं। नेक्स्ट है आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा के अंतर्गत जितने भी कीट पतंगे हैं वे सभी आते हैं। सभी जो कीट पतंगे होते हैं वो इस आर्थ्रोपोडा में सम्मिलित होते हैं। और हम देखते हैं कि हमारे चारों ओर सबसे बड़ा जंतुओं का जो समूह है वो कीड़े मकोड़े ही हैं। तो ये सबसे बड़ा वर्ग है किसका, जंतु जगत का सबसे बड़ा वर्ग है। उदाहरण हम देखें तो मक्खी, मच्छर, झींगा, तितली, मधुमक्खी के अलावा जितने भी कीड़े मकोड़े हमारे चारों तरफ हमें दिखाई देते हैं, वो किसके अंतर्गत आते हैं? ऑर्थोफेड, ऑर्थोपोडा जो वर्ग है जंतु जगत का, उसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है मोलस्का वर्ग। मोलस्का वर्ग भी समुद्री प्रकार के जीव होते हैं जिनमें बाह्य कवच उपस्थित होता है। बाहर एक कवच उपस्थित होता है और अंदर उनमें क्या होता है, उसके अंदर जीव होते हैं, मुख्यतः समुद्री जीव होते हैं। एग्जाम्पल से आप समझ जाएंगे, घोंगा, घोंगे में आप जैसे देखेंगे बाहर की तरफ क्या होता है, एक कवच होता है, हार्ड कवच होता है। इसी तरह सीप, इसके अलावा समुद्री नींबू जिसे डेरिस भी कहा जाता है, वो भी किस श्रेणी में आता है, मोलस्का की श्रेणी में आता है। समुद्री कौड़ी जिसे सिप्रिया के नाम से जाना जाता है, इसी प्रकार समुद्री खरगोश, ऑक्टोपस, कटल फिश और डेविल फिश, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं, मोलस्का श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। तो आपने देखा कि जेली फिश तो किसके अंतर्गत आती है, सिलेंट्रेटा वर्ग के अंतर्गत आती है, जबकि, जबकि हम देख रहे हैं कटल फिश और डेविल फिश है वो किसके अंतर्गत आती है, मोलस्का श्रेणी के अंतर्गत आता है। तो मोलस्का श्रेणी के जो जीव हैं वो महत्वपूर्ण हैं, आपको इनके एग्जाम्पल याद रखने हैं। मोलस्का में कौन कौन से, घोंगा, सीप, समुद्री नींबू, समुद्री कौड़ी और समुद्री खरगोश, और साथ ही साथ ऑक्टोपस नाम का जो जीव है वो भी किस श्रेणी में आता है, मोलस्का श्रेणी में आता है। हम कुछ और वर्गों की बात करते हैं। उसके बाद आता है इकाइनोडर्मेटा, इसके अंतर्गत भी समुद्री जीव आते हैं और उदाहरण स्टार फिश, समुद्री खीरा, सी अर्चिन जिसे अरस्तु की लालटेन भी कहा जाता है, ये भी किस श्रेणी में आते हैं, इकाइनोडर्मेटा जो संघ है उसकी श्रेणी में आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं पीसीज वर्ग की, जो कि मछलियों से संबंधित एक ग्रुप है। सभी प्रकार की जो मछलियां हैं वो इसके अंतर्गत आती हैं और ये अंड प्रजक होती हैं, अर्थात ये अंडे देती हैं। तीन प्रकार के जंतु होते हैं, आगे हम बात करेंगे। कुछ क्या करते हैं, अंडे देते हैं, कुछ क्या करते हैं, शिशुओं को जन्म देती हैं मादाएं इस श्रेणी की कुछ, और कुछ क्या करते हैं, अपरिपक्व शिशु को जन्म देती हैं। उसके आधार पर ये अंडायुज, जरायुज, मेटाथीरिया इस प्रकार के वर्गों में रखी जाती हैं, जिसकी डिटेल में चर्चा हम आगे करेंगे। अभी के लिए हमें ध्यान रखना है कि पीसीज या मत्स्य वर्ग में जो आती हैं वो आती हैं मछलियां और ये अंडे देती हैं। एग्जाम्पल है डॉग फिश, लॉयन फिश, समुद्री घोड़ा। तो ये विशेष रूप से इस पे प्रश्न पूछा जाता है कई बार कि समुद्री घोड़ा किस वर्ग में आता है, तो ये पिसीज वर्ग या मत्स्य वर्ग जो है जंतु जगत का उसके अंतर्गत आता है, जिसे हिप्पोपोटेमस के नाम से भी जाना जाता है। इसी प्रकार राहु, कटला और टारपीडो नाम की जो मछलियां हैं वो भी पिसीज वर्ग के अंतर्गत आती हैं। उससे अगला वर्ग है एम्फीबिया, जिन्हें उभयचर कहा जाता है, अर्थात ये जल के साथ साथ स्थल पर भी रहते हैं, जमीन पे भी रहते हैं और पानी में भी रह सकते हैं। और ये भी क्या होते हैं, अंड प्रजक होते हैं, अर्थात अंडे देते हैं, यानी शिशु का जन्म जो होता है वो अंडे के माध्यम से होता है। एग्जाम्पल है सैलामेडोटर, टॉड, मेंढक, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं, एम्फीबिया या उभयचर के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है रेप्टाइल या सरीसृप। रेप्टाइल या सरीसृप में वे जंतु आते हैं जो क्या करते हैं, रेंग कर चलते हैं। रेंग कर चलने वाले जो प्राणी हैं वो रेप्टाइल्स के अंतर्गत आते हैं। ये भी अंडजनक होते हैं, अर्थात अंडे ही देते हैं। उसके, इसके एग्जाम्पल हैं हाइड्रोफिस, जो कि सबसे जहरीला सांप होता है। इसके अलावा सभी प्रकार के सांप, और विशेष रूप से ध्यान रखना है कछुआ और मगरमच्छ। कछुआ और मगरमच्छ जल और थल दोनों में रह सकता है, लेकिन इसे एम्फीबिया या उभयचर की श्रेणी में नहीं रखते, इसे रेप्टाइल की श्रेणी में रखते हैं। उसका कारण क्या है कि ये रेंग कर चलते हैं, जबकि मेंढक जो होता है वो रेंग कर नहीं चलता, उछल कर चलता है, जल थल दोनों में रहता है, इसलिए एम्फीबिया की श्रेणी में इसे हम रखते हैं। अगला है एवीज। एवीज में सभी प्रकार के पक्षी जो हैं वो सम्मिलित होते हैं और इनके जो आगे के पैर हैं वो उड़ने के लिए क्या हो जाते हैं, रूपांतरित हो जाते हैं। आगे के पैर पंखों के रूप में रूपांतरित हो जाते हैं, जिनसे इनके लिए उड़ना जो होता है वो आसान होता है। ये भी अंड प्रजक होते हैं, अर्थात अपनी पीढ़ी को ये अंडे देकर आगे बढ़ाते हैं और सभी के सभी जो पक्षी हैं वो इनके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है मैमल या स्तनधारी। स्तनधारी जो जीव होते हैं उनकी प्रमुख विशेषता ये है कि उनमें सबसे पहले एक तो स्वीट ग्लैंड्स अर्थात पसीने से संबंधित ग्रंथि पाई जाती है, मैमल ग्लैंड अर्थात स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं, तेल ग्रंथियां उनमें पाई जाती हैं, उनकी स्किन में इससे कुछ जो चिकना पदार्थ है वो स्रावित होता है उनकी स्किन से। जीवन में दो बार इनके दांत आते हैं। अब ये जो मैमल्स होते हैं ये अंड प्रजक भी हो सकते हैं, अर्थात अंडे देकर भी अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ा सकते हैं, जरायुज भी हो सकते हैं और अंड जरायुज भी हो सकते हैं। जरायुज का तात्पर्य परिपक्व शिशु को ये जन्म देके अपनी पीढ़ी बढ़ा सकते हैं, या फिर हो सकते हैं अंड जरायुज अर्थात अपरिपक्व शिशु को जन्म देकर ये अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ा सकते हैं। एग्जाम्पल है व्हेल, चमगादड़, चूहा, मानव और कंगारू। ये सभी के सभी किसके अंतर्गत आते हैं, स्तनधारी या मैमल्स के अंतर्गत आते हैं। तो हमने देखा इस प्रकार से विभिन्न जो जीव हैं उन जीवों को हमने अलग-अलग श्रेणियों में, अलग-अलग वर्गों में रखा और उन वर्गों को फाइलम के नाम से हम जानते हैं। और शुरू से लेकर अंत तक जब हम चलते हैं तो सरल से जटिल लक्षणों की ओर हम बढ़ते हैं। इसके अतिरिक्त आपको ये ध्यान रखना है इसमें कि पीसीज से लेके मैमल, पीसीज से पी, ए से एम्फीबिया, आर रेप्टाइल का आर, एवीज का फिर ए और मैमल का एम, ये जो परम नाम की श्रेणी है इसे किसके अंतर्गत रखा जाता है, इसको रखा जाता है कोर्डेट्स के अंतर्गत। किसके अंतर्गत रखा जाता है, कोर्डेट्स। तो कोर्डेट्स वे प्राणी होते हैं जिनमें जीवन के किसी न किसी अवस्था में मेरु रज्जु पाई जाती है। अब ये मेरु रज्जु क्या होती है, जो हमारे पीछे रीढ़ की हड्डी है, ये रीढ़ की हड्डी जिस आवरण में पैक रहती है उसे क्या बोला जाता है, मेरु रज्जु या नोटोकॉर्ड बोला जाता है, मेरु रज्जु या नोटोकॉर्ड बोला जाता है। तो ऐसे सभी जीव जिनमें नोटोकॉर्ड या मेरु रज्जु जीवन की किसी न किसी अवस्था में पाई जाती है उन्हें क्या कह दिया जाता है, कोर्डेट्स कह दिया जाता है। और ये जो पांच फाइलम है ये किसके अंतर्गत आते हैं, कोर्डेट्स के अंतर्गत आते हैं। जबकि इससे पहले के सारे के सारे फाइलम किसके अंतर्गत आते हैं, नॉन कोर्डेट्स के अंतर्गत आते हैं। तो ये थे कोर्डेटा एंड नॉन कोर्डेटा।
नॉन कॉर्डेटा में मेरुरज्जु नहीं होती, कॉर्डेटा में मेरुरज्जु होती है। और कॉर्डेटा के अंतर्गत कौन-कौन से संघ शामिल हैं, फाइलम शामिल हैं, उसकी बात करें तो Pisces, Amphibia, reptile, Aves, mammal इसमें शामिल हैं, जिन्हें परम के नाम से जाना जाता है। तो ये था एक जंतु जगत का सामान्य सा वर्गीकरण, जिसमें हमने सरल से सरल से हम कॉम्प्लेक्स की तरफ बढ़ते हुए अलग-अलग फाइलम में जीवों को वर्गीकृत करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये जितने भी फाइलम हमने पढ़े उन फाइलम्स की कुछ विशेषता हमने देखी, उन वर्गों की कुछ विशेषताएं हमने देखी। उनमें से एक विशेषताएं हैं कि इनमें से कुछ जीव होते हैं समतापी और कुछ जीव होते हैं असमतापी। तो आइए देखते हैं कि समतापी और असमतापी जीव होते क्या हैं और कौन-कौन से वर्ग समतापी में सम्मिलित हैं और कौन-कौन से असमतापी। समतापी की बात करें तो इसे इंग्लिश में वार्म ब्लडेड भी कहा जाता है। समतापी अर्थात इनके शरीर का तापमान सदैव एक जैसा रहता है, बाहर चाहे कितनी भी सर्दी पड़े चाहे कितनी भी गर्मी पड़े, इनके शरीर का आंतरिक जो टेम्परेचर रहता है, आंतरिक जो ताप रहता है वो एक जैसा रहता है। जैसे हमारे शरीर का तापमान 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट सदैव इतना ही रहता है, केवल बुखार की कंडीशन में ये बढ़ जाता है। ऐसा नहीं कि बाहर बर्फ पड़ने लग गई या सर्दी पड़ने लग गई तो ये घटकर कम हो जाए, या फिर बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने लग गई। जैसे गर्मियों में हमारा जो टेम्परेचर है वो 55 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है, लेकिन उसके बाद में भी शरीर के अंदर का तापमान 36 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास का ही बना रहता है। क्यों? क्योंकि हम किस श्रेणी में आते हैं? समतापी। तो समतापी श्रेणी के जीव वे जीव होते हैं जिनके शरीर का तापमान सदैव नियत रहता है, बाह्य वातावरण के तापक्रम से इनके शरीर का तापक्रम प्रभावित नहीं होता है। और इसके अंतर्गत हमने जो श्रेणियां पढ़ी उन श्रेणियों में जितने भी मैमल्स होते हैं, यानी जितने भी स्तनधारी और जो जितने भी पक्षी हैं, स्तनधारी और पक्षी किसके अंतर्गत आते हैं? समतापी या वार्म ब्लडेड एनिमल्स के अंतर्गत आते हैं। अर्थात मैमल्स और एवीज जो हैं, स्तनधारी और पक्षी जो हैं, उनके शरीर का तापमान अंदर का सदैव नियत रहता है, बाहर चाहे कितनी ही गर्मी हो कितनी ही सर्दी हो। और इन दो श्रेणियों के अतिरिक्त बाकी जितने भी प्रकार के जीव हमने देखे पीछे वर्गीकरण में, वो सभी किस श्रेणी में आते हैं? असमतापी की श्रेणी में आते हैं। अर्थात इनके शरीर का तापमान नियत नहीं रहता है, कांस्टेंट नहीं रहता, बाहर के वातावरण के अनुसार क्या हो जाता है? परिवर्तित होता रहता है, चेंज होता रहता है। और जैसा मैंने आपको बताया इसके अंतर्गत कौन-कौन से जीव आते हैं? स्तनधारी और एवीज, अर्थात स्तनधारी और पक्षी को छोड़कर जितने भी प्रकार के जीव जीवों का वर्गीकरण हमने देखा पीछे, वो सभी के सभी किसमें आते हैं? असमतापी की श्रेणी में आते हैं।
उसके बाद एक और विशेषता की हम बात करेंगे, वो है खुला परिसंचरण तंत्र और बंद परिसंचरण तंत्र। तो आइए देखते हैं खुला और बंद परिसंचरण तंत्र क्या होता है और कौन से जीव खुले परिसंचरण तंत्र के अंतर्गत आते हैं और कौन से बंद परिसंचरण तंत्र के अंतर्गत आते हैं। पहले बात करते हैं खुले परिसंचरण तंत्र की। तो खुला परिसंचरण तंत्र इस प्रकार का सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। पहली बात तो परिसंचरण तंत्र को इंग्लिश में क्या कहते हैं? Circulatory system. सर्कुलेटरी सिस्टम यदि इस प्रकार का हो कि ब्लड, जीव में जो ब्लड होता है, रक्त होता है, वो नलिकाओं में ना बहे और हृदय या हार्ट जो है वो अनुपस्थित हो, तो उसे किस प्रकार का परिसंचरण तंत्र कह देते हैं? खुला परिसंचरण तंत्र, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम बोल देते हैं। या आप देख पा रहे हैं इमेज में ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। यहाँ हम देखते हैं कि इस तरीके से रक्त जाकर और कोशिकाओं तक क्यों क्या रक्त पहुंचाता है, केशिकाओं के माध्यम से कोशिकाओं तक रक्त पहुंचाता है, कैपिलरीज के माध्यम से रक्त पहुंचता है, लेकिन वो हार्ट से होकर नहीं गुजरता। और यहाँ हम बंद परिसंचरण तंत्र में देखते हैं कि जो ब्लड होता है वो हार्ट से होकर गुजरता है। हार्ट नाम की एक संरचना यहाँ हमें दिखाई पड़ती है। तो ये था अंतर किसमें, असम, खुले परिसंचरण तंत्र और बंद परिसंचरण तंत्र के अंतर्गत। आगे हम देखेंगे कि कौन से जीव बंद परिसंचरण तंत्र में आते हैं और कौन से खुले परिसंचरण तंत्र में आते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं जीवों की एक और विशेषता जो होती है अंडप्रजक, जरायुज और अंड जरायुज। ये जो विशेषता है ये इस बात पे डिपेंड करती है कि अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाने के लिए कोई जीव अंडा देता है या शिशु को जन्म देता है या अपरिपक्व शिशु को जन्म देता है। उसके आधार पर तीन कैटेगरियां बनाई गई है, अंडप्रजक, जरायुज और अंड जरायुज। पहली है अंडप्रजक, जिसे प्रोटोथीरिया के नाम से जाना जाता है, और प्रोटोथीरिया ऐसे जीव होते हैं जो अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाने के लिए अंडे प्रदान करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल पिछले जो भी वर्ग हमने पढ़े उनमें मैमल्स या स्तनधारियों को छोड़कर शेष जितने भी प्रकार के जीव जंतु हैं वो अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाने के लिए अंडे देते हैं। तो अंड प्रजक के अंतर्गत कौन से आ गए? स्तनधारियों को छोड़कर सभी प्रकार के जीव जंतु हैं वो अपनी पीढ़ी अंडे देकर आगे बढ़ाते हैं। उसके बाद आता है जरायुज या यूथीरिया। यूथीरिया ऐसे जंतु होते हैं जो अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाने के लिए पूर्ण विकसित, पूर्ण परिपक्व शिशु का जन्म देते हैं, पूर्ण परिपक्व शिशु को जन्म देते हैं, जैसे हम देखते हैं मानव, ठीक है। इसके अतिरिक्त तीसरे प्रकार के जो जीव होते हैं उन्हें कहते हैं अंड जरायुज, या इन्हें अंग्रेजी में कहा जाता है मेटाथीरिया।
मेटाथीरिया प्रकार के जो जीव होते हैं वो ना तो अंडे के माध्यम से और ना ही परिपक्व शिशु को जन्म देके अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाते हैं, अपितु वो अपरिपक्व शिशु को जन्म देते हैं और उस अपरिपक्व शिशु को जन्म देने के पश्चात अपने पास ही एक थैली में रखते हैं जिसे मार्सुपुलियन थैली कहा जाता है। आप इमेज में देख पा रहे हैं, कंगारू का आपने उदाहरण सुना है। ये परिपक्व बच्चे को जन्म देके फिर अपने पेट की एक थैली में इसको रखता है, वहां इसका परिपक्वन होता है, डेवलपमेंट होता है और उस थैली को क्या बोला जाता है, मार्सुपुलियन थैली बोला जाता है। उदाहरण इसका कंगारू आपके सामने है। तो ये थी जंतु जगत के वर्गीकरण और उस वर्गीकरण में अलग-अलग जंतु जगत की अलग-अलग प्रकार की विशेषताएं। अब बात करेंगे हम कोशिकाओं के बारे में। तो देखिए, जितने भी प्रकार के जीव हमें हमारे आसपास दिखाई देते हैं वे सभी के सभी जीव एक सामान्य संरचना से बने होते हैं और उस संरचना का नाम है कोशिका। क्या है? कोशिका। अर्थात जीवन की जो मूलभूत इकाई है वो क्या है? कोशिका। अब एक जैसी कोशिकाएं मिलकर क्या बना लेती हैं? एक जैसी कोशिकाएं आपस में मिलकर क्या बना लेती हैं? उत्तक बना लेती हैं, टिश्यू बना लेती हैं। फिर एक ही प्रकार के जो टिश्यू हैं, एक जैसा काम करने वाले जो टिश्यू हैं, वो आपस में मिलकर क्या बना लेते हैं? अंग बना लेते हैं, ऑर्गन बना लेते हैं और विभिन्न प्रकार के ऑर्गन आपस में मिलकर ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं, ऑर्गन सिस्टम या अंग तंत्र बनाते हैं। तो आप देख रहे हैं जैसे ये एक सेल, मांसपेशी या मसल की एक सेल आपको यहाँ दिखाई दी है। फिर उसके बाद में ये बन जाता है टिश्यू, ठीक है। टिश्यू के बाद में ऑर्गन, जैसे हार्ट, यहाँ पे एक ऑर्गन आपको दिखाई दे रहा है। फिर ये पूरे शरीर का ऑर्गन सिस्टम, यानी अलग-अलग अंग मिलकर पूरा अंग तंत्र या ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि जो कोशिका होती है वो जीवन की सबसे छोटी कार्यात्मक और साथ ही साथ संरचनात्मक इकाई होती है। अर्थात न केवल फिजियोलॉजिकल अपितु स्ट्रक्चरल यूनिट जो होती है शरीर की, वो कौन होती है? सेल होती है। और सेल या कोशिका के इस अध्ययन को क्या बोला जाता है? साइटोलॉजी बोला जाता है। कोशिका शब्द की पहली बार प्रयोग की यदि हम बात करें तो सबसे पहली बार कोशिका या सेल शब्द का प्रयोग किया गया था, वो किया गया था रॉबर्ट हुक। इसीलिए रॉबर्ट हुक को कोशिका के खोजकर्ता के रूप में भी जाना जाता है। तो हम कह सकते हैं कोशिका की खोज जो की गई थी वो किसके द्वारा की गई? रॉबर्ट हुक द्वारा की गई थी। अब कोशिका जो होती है, अलग-अलग जीवों में कोशिकाओं का आकार क्या होता है? अलग-अलग होता है। किसी जीव की कोशिकाएं छोटी होती हैं, किसी की बड़ी होती हैं। सबसे छोटी कोशिका जो धरती पर अब तक खोजी गई है वो है माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टम नाम का जो जीव होता है, जीवाणु होता है, उसकी जो कोशिका है उसे सबसे छोटी, सबसे स्मॉलेस्ट जो है सेल उसके रूप में गिना जाता है। सबसे बड़ी कोशिका की यदि हम बात करें तो शुतुरमुर्ग का अंडा अब तक खोजी गई सबसे बड़ी कोशिका है। सबसे लंबी कोशिका की यदि हम बात करें तो सबसे लंबी कोशिका गिनी जाती है नर्व सेल्स। हमारे शरीर में जो तंत्रिका कोशिकाएं हैं वो तंत्रिका कोशिकाएं नर्व सेल जो होती हैं वो धरती पर सबसे लंबी कोशिकाओं का क्या है, उदाहरण है। उसके बाद मैंने आपको बताया सेल आपस में मिलकर क्या बना लेती हैं, ऊतक बना लेती हैं। और इसके लिए आवश्यक है कि एक जैसी संरचना और एक जैसा कार्य जो कोशिकाएं करें वो आपस में मिलती हैं तो वो क्या कहलाता है, ऊतक। इसी प्रकार एक जैसे ऊतक मिलकर क्या बनाते हैं, एक जैसे टिश्यूज मिलकर क्या बना लेते हैं, ऑर्गन बना लेते हैं। और सभी के सभी ऑर्गन्स मिलकर शरीर का क्या बना देते हैं, ऑर्गन सिस्टम या अंग तंत्र बना देते हैं। ये बात हुई कोशिकाओं की। अब बात करेंगे कोशिका के कुछ प्रकारों के बारे में। जैसे मैंने आपको बताया प्रत्येक जीव में कोशिका की आकृति, उसका प्रकार क्या होता है, अलग-अलग होता है। इसी आधार पर जितने भी जीव जंतु हमें हमारे चारों ओर दिखाई देते हैं उन्हें दो श्रेणियों में हम रखते हैं उनकी कोशिकाओं के आधार पर। एक प्रकार के जीव ऐसे होते हैं जिनकी कोशिकाएं प्रोकैरियोट प्रकार की होती हैं, तो इन्हें प्रोकैरियोट कोशिकाएं कह देती हैं। दूसरे प्रकार की कोशिकाएं होती हैं यूकैरियोट कोशिकाएं। अब आइए देख लेते हैं प्रोकैरियोट और यूकैरियोट कोशिकाओं के बीच का अंतर। प्रोकैरियोट कोशिकाओं की यदि हम बात करें तो प्रोकैरियोट कोशिकाएं सदैव एक कोशिकीय होती हैं। प्रोकैरियोट कोशिकाएं सदैव क्या होती हैं, किसमें पाई जाती हैं, एक कोशिकीय जीवों में। अब एक कोशिका, कुछ जीव जो होते हैं उनका पूरा जो शरीर है वो केवल एक कोशिका से ही बना होता है, उन्हें क्या कह देते हैं, एक कोशिकीय जीव कहते हैं। और इन एक कोशिकीय जीव में ये जो प्रकार पाया जाता है किसका, यानी संख्या के आधार पर तो कैसा हो गए, एक कोशिकीय जीव। और एक कोशिकीय जीव में यदि कोशिका का प्रकार हम देखते हैं तो इनमें सदैव प्रोकैरियोट प्रकार की सेल्स मिलती हैं, जबकि दूसरे प्रकार के जंतु कोशिका के आधार पर हम देखें तो वो होते हैं, यदि दो से ज्यादा कोशिकाएं होती हैं उनको क्या कह देते हैं, बहुकोशिकीय। ठीक है, तो बहुकोशिकीय जो जीव होते हैं उनमें सामान्यतः यूकैरियोट प्रकार की जो सेल्स है वो मिलती हैं। ऐसा नहीं है कि प्रोकैरियोट जो सेल्स होती हैं, एक कोशिकीय जो जंतु होते हैं उनमें सदैव ही प्रोकैरियोट प्रकार की सेल्स मिले। कुछ एक कोशिकीय जीव ऐसे भी हो सकते हैं जिनमें कोशिकाओं का प्रकार कैसा हो सकता है, यूकैरियोट प्रकार का हो सकता है। तो कुल मिला के कहा जा सकता है कि प्रोकैरियोट जो सेल्स होती हैं वो एक कोशिकीय जंतुओं में पाई जाती हैं सदैव, जबकि यूकैरियोट जो सेल्स होती हैं वो एक कोशिकीय जीवों में भी पाई जाती हैं और बहुकोशिकीय जीवों में भी पाई जा सकती हैं। अब बात करते हैं इनमें अंतर की। एक कोशिकीय प्रोकैरियोट और यूकैरियोट जो सेल्स होती हैं उनमें अंतर आखिर क्या-क्या होता है। तो आइए पहले हम टेबल के माध्यम से समझेंगे, उसके बाद हम इस डायग्राम के माध्यम से इस अंतर को समझने की कोशिश करेंगे। पहले समझते हैं टेबल के माध्यम से अंतर। टेबल के माध्यम से यदि हम अंतर समझें तो हम देखते हैं कि प्रोकैरियोट और यूकैरियोट कोशिकाओं का अंतर किया जाए तो देखिए, सबसे पहला जो अंतर हमें यहाँ दिखाई देता है वो ये है कि इसमें कम विकसित प्रकार की कोशिकाएं आती हैं, यानी प्रोकैरियोट प्रकार की जो कोशिकाएं होती हैं वो ऐसे जीव जंतुओं में पाई जाती हैं जो क्या होते हैं, संरचना में सरल होते हैं, कम विकसित प्रकार के होते हैं, जैसे बैक्टीरिया और नील हरित शैवाल। एल्गी और बैक्टीरिया प्रकार के जो सरल जीव होते हैं उनमें जो कोशिकाएं पाई जाती हैं वो कैसी होती है, प्रोकैरियोट प्रकार की कोशिकाएं। दूसरे यूकैरियोट जो कोशिकाएं होती हैं वो विकसित प्रकार के जो पादप और जंतु होते हैं उनमें पाई जाती हैं। तो विकसित जीव जंतुओं में पाए जाने वाली कोशिका तो कौन सी हो गई, प्रो यूकैरियोट, और कम विकसित जीव जंतुओं में पाए जाने वाली कोशिका कैसी हो गई, प्रोकैरियोट। प्रोकैरियोट जैसा मैंने आपको बताया कम विकसित जीवों में पाई जाती है। तो कोशिका में, कोशिका के अंदर कुछ जो प-, कुछ चीजें जो पाई जाती हैं उन्हें क्या कह देते हैं, कोशिकांग। तो कोशिका के अंदर क्या होते हैं, कोशिकांग या सेल ऑर्गेनल्स होते हैं। अब इन कोशिकांगों की यदि हम बात करें तो प्रत्येक कोशिका में एक केंद्रक होता है, एक केंद्रिका होती है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है, गाल्जिकाय होती है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है, सेंट्रियोल होता है और लाइसोसोम होता है। ये सभी क्या होते हैं, सेल ऑर्गेनल्स या कोशिकांग होते हैं। अब विशेष रूप से ध्यान देना, ये सभी कोशिकांग जो होते हैं वो प्रोकैरियोट प्रकार की कोशिकाओं में नहीं पाए जाते, अर्थात प्रोकैरियोट कोशिका बिल्कुल सरल प्रकार की होती है, ये सभी के सभी कोशिकांग इसके अंदर नहीं पाए जाते। जबकि यूकैरियोट प्रकार की कोशिका में ये सभी कोशिकांग पाए जाते हैं, बीच में केंद्रक भी होता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी इसमें पाया जाता है, सेंट्रियोल भी इसमें पाया जाता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो कि केंद्रक से लगी हुई होती है वो भी इसमें पाई जाती है, गोल्जी बॉडी भी इसमें पाई जाती है। क्यों? क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स प्रकार की या जटिल प्रकार की एक संरचना है, जबकि ये सरल प्रकार की संरचना है, तो ये सब नहीं मिलते हैं। नेक्स्ट हम बात करें इसकी भित्ति की, तो इसमें जो कोशिका भित्ति, कोशिका को चारों तरफ से आवरण करने वाली जो भित्ति होती है वो कोशिका भित्ति प्रोकैरियोट जो कोशिका होती है उसमें तो किसकी बनी हुई होती है, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से मिलकर बनी होती है। जबकि यूकैरियोट प्रकार की जो कोशिकाएं होती हैं उनमें ये जो कोशिका भित्ति होती है ये किसकी बनी हुई रहती है, सेल्यूलोज की बनी हुई होती है। तीसरा, राइबोसोम जो उपस्थित होते हैं किसमें, प्रोकैरियोट कोशिकाओं में। राइबोसोम क्या है, एक प्रकार का कोशिकांग है, कोशिका के अंदर पाया जाने वाला एक अवयव है। इसमें जो राइबोसोम पाए जाते हैं वो सत्तर एस प्रकार के पाए जाते हैं और यूकैरियोट सेल्स में राइबोसोम अस्सी एस प्रकार के पाए जाते हैं। उसके बाद एक और पदार्थ जो कोशिका में पाया जाता है जिसे हम डीएनए के नाम से जाना जाते हैं, जो कि जेनेटिक मटेरियल है। ये कोशिका, कोशिका में केंद्रक और केंद्रक के अंदर डीएनए जो है वो पाया जाता है। बात करें प्रोकैरियोट सेल्स की, तो प्रोकैरियोट सेल्स में ये जो डीएनए होता है ये एकल सूत्री होता है, सिंगल हेलिकल होता है, एकल सूत्री होता है। जबकि जो यूकैरियोट सेल है उसमें केंद्रक के अंतर्गत जो डीएनए पाया जाता है वो डबल हेलिक्स होता है, द्विसूत्री पाया जाता है। बात करें गमन के, के बारे में तो प्रोकैरियोट प्रकार की जो सेल्स होती हैं उनमें गमन के लिए कसाभिक और तंतु पाया जाता है, फ्लैजिला पाई जाती हैं। ये सेल, सेल के ऊपर इस प्रकार की एक संरचना लगी होती है जिसे फ्लैजिला या कसाभिक कहते हैं। और ये फ्लैजिला या कसाभिक जो कि प्रोकैरियोट सेल्स में पाई जाती है वो संख्या में केवल कितनी होती है, एक होती है। जबकि यूकैरियोट जो सेल्स होती हैं उनमें कसाभिक या फ्लैजिला में दो तंतु पाए जाते हैं, दो फिलामेंट्स पाए जाते हैं। श्वसन की यदि हम बात करें, रेस्पिरेशन की यदि हम बात करें तो प्रोकैरियोटिक जो सेल्स होती हैं उनमें रेस्पिरेशन प्लाज्मा मेम्ब्रेन के माध्यम से होता है। कोशिका, कोशिका की जो झिल्ली होती है उसके माध्यम से यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर रेस्पिरेशन होता है, रेस्पिरेशन या श्वसन होता है। जबकि जो यूकैरियोट सेल्स होती हैं उन यूकैरियोट सेल्स में रेस्पिरेशन या श्वसन के लिए एक विशेष अंग पाया जाता है जिसे हम माइटोकॉन्ड्रिया के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट अंतर की यदि हम बात करें तो प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस यूकैरियोटिक सेल्स में एक विशेष संरचना में होता है जिसे थैलेकॉइड कहते हैं, जबकि प्रोकैरियोट में तो किसमें होता है, थैलेकॉइड में, जबकि यूकैरियोटिक जो सेल्स होती हैं उनमें फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण जो होता है वो क्लोरोप्लास्ट नाम की जो संरचना होती है जो कि पेड़ पौधों की पत्तियों में स्थित होती है वहां पर होता है। कोशिका विभाजन या सेल डिवीजन की यदि हम बात करें तो प्रोकैरियोटिक सेल्स में कोशिका विभाजन केवल अर्धसूत्री प्रकार का पाया जाता है। अर्धसूत्री अर्थात जो गुणसूत्र हैं उनकी संख्या आधी रह जाती है विभाजन के पश्चात, किसमें, प्रोकैरियोटिक सेल्स में, जबकि यूकैरियोटिक सेल्स में अर्धसूत्री और समसूत्री दोनों प्रकार के विभाजन मिलते हैं। अर्थात कोशिका विभाजित होती है तो उसमें गुणसूत्रों की संख्या मूल कोशिका के या पैतृक कोशिका के बराबर भी रह सकती है या उससे आधी भी रह सकती है। इनमें लैंगिक जनन नहीं पाया जाता। किसमें, प्रोकैरियोटिक जो सेल्स होती हैं उन प्रोकैरियोटिक सेल्स में लैंगिक प्रकार का जनन या सेक्सुअल जो जनन होता है वो नहीं पाया जाता है। ठीक है, वो रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या नहीं मिलता। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का तात्पर्य है मादा और नर जननांग, मेल एंड फीमेल में संपर्क होने के पश्चात नए जीव का जन्म होता है तो उसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या लैंगिक जनन कहते हैं। प्रोकैरियोटिक प्रकार की सेल्स में इस प्रकार से जनन या इस प्रकार से रिप्रोडक्शन नहीं होता, जबकि यूकैरियोटिक प्रकार की सेल्स में इस प्रकार का रिप्रोडक्शन होता है। ये तो हमने समझा प्रोकैरियोट और यूकैरियोट का अंतर एक टेबल के माध्यम से। आइए डायग्राम के माध्यम से भी इसे समझने का प्रयास करते हैं। डायग्राम यदि हम देखें तो इस प्रकार, इस प्रकार के डायग्राम हमें प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल्स के दिखाई देते हैं।
एक तरफ है प्रोकैरियोटिक सेल्स और एक तरफ है यूकैरियोटिक सेल्स। इस तरफ है प्रोकैरियोट और इस तरफ है यूकैरियोट। तो आप देखेंगे प्रोकैरियोट प्रकार की जो सेल्स है वो एक सरल प्रकार की सेल है और इसमें विभिन्न प्रकार के जो कोशिकांग है वो नहीं पाए जा रहे। विभिन्न प्रकार के जो कोशिकांग जो कि कोशिका के अंदर स्थित होते हैं वो नहीं मिल रहे। यहाँ हम देख रहे हैं केंद्रक मिल रहा है, केंद्रक के अंतर्गत केंद्रिका भी मिल रही है। यहाँ केंद्रक और केंद्रिका दोनों ही अनुपस्थित हैं। यहाँ यूकैरियोट में ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या अंतःप्रद्रव्यी जालिका उपस्थित होती है। इसी प्रकार माइटोकॉन्ड्रिया भी उपस्थित होता है और ये सभी संरचनाएं यहाँ प्रोकैरियोटिक सेल में हमें देखने को नहीं मिल रही। इसी प्रकार फ्लैजिला यहाँ हमें एकल तंतु की दिखाई देती है, जबकि यहाँ दो तंतु लगे हुए होते हैं अगर इस पे होते हैं तो, ठीक है। लेकिन एक चीज हमें यहाँ कॉमन दिखाई दे रही है, दोनों में राइबोसोम, लेकिन उनमें अंतर क्या है, यहाँ सत्तर एस प्रकार के राइबोसोम और यहाँ अस्सी एस प्रकार के राइबोसोम हमें मिलेंगे। सॉरी, प्रोकैरियोट में सत्तर एस प्रकार के राइबोसोम और यूकैरियोट में अस्सी एस प्रकार के राइबोसोम हमें देखने को मिलते हैं। तो ये था प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल्स के मध्य या कोशिकाओं के मध्य अंतर। अब बात करते हैं विभिन्न प्रकार के जो यदि हम जीवों को हमारे चारों तरफ देखते हैं तो उसमें दो प्रकार की कैटेगरी हमें दिखाई देती है। एक तो पेड़ पौधे जिन्हें क्या कहा जाता है पादप, और दूसरा जीव जंतु जिन्हें कॉमनली क्या कह देते हैं एनिमल्स या जंतु की कैटेगरी के अंतर्गत रख देते हैं। तो दोनों की जो कोशिकाएं होती हैं उनमें भी अंतर होता है। तो आइए देखते हैं पादप कोशिका और जंतु कोशिका में, अर्थात किसी पेड़ पौधे की कोशिका को यदि हम देखें और किसी जंतु की कोशिका को यदि हम देखें तो उनमें क्या मूलभूत अंतर हमें देखने को मिलता है। तो देखिए, पादप जो कोशिका होती है उस पादप कोशिका में एक सेल वाल भी हमें दिखाई देखने को मिलती है। देखिए ये तो क्या है, सेल मेम्ब्रेन या कोशिका भित्ति। क्या है, कोशिका भित्ति। तो कोशिका भित्ति, सॉरी कोशिका झिल्ली या सेल मेम्ब्रेन। तो कोशिका झिल्ली तो चाहे एनिमल सेल हो चाहे प्लांट सेल हो, दोनों में ही कोशिका झिल्ली तो देखने को मिलती है। लेकिन प्लांट सेल्स या पादप जो कोशिकाएं होती हैं उनमें इस सेल मेम्ब्रेन के बाहर की ओर एक और झिल्ली होती है, उस झिल्ली को क्या बोल देते हैं, कोशिका भित्ति या सेल वाल बोल देते हैं। तो पादप कोशिकाओं में तो ये सेल वाल उपस्थित होती है, जबकि जंतु कोशिकाओं में सेल वाल या कोशिका भित्ति उपस्थित नहीं होती है। यहाँ प्लास्टिड, पादप कोशिकाओं में प्लास्टिड या लवक जो है वो उपस्थित होते हैं, जहां पर क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है और इस क्लोरोप्लास्ट में स्थित क्लोरोफिल के द्वारा ही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, जबकि जंतु कोशिकाओं में प्लास्टिड या लवक नाम की संरचना अनुपस्थित होती है। इसी प्रकार एक अन्य कोशिकांग या सेल ऑर्गेनल्स जो कि कोशिका के अंदर स्थित होता है उसका नाम है तारककाय या सेंट्रोसोम। ये सेंट्रोसोम पादप कोशिकाओं में तो क्या होता है, अनुपस्थित, जबकि जंतु कोशिकाओं में ये क्या होता है, उपस्थित होता है। इसी प्रकार एक अन्य कोशिकांग जो कोशिका के अंदर पाया जाता है और सबसे बड़ा कोशिकांग की श्रेणी के अंतर्गत वो रखा जाता है। कोशिका के अंदर जो भी पाया जाता है उसे कोशिकांग कहते हैं। तो इसी प्रकार का एक कोशिकांग होता है रिक्तिका, जो कि लगभग पादप कोशिका के पूरे आकार में फैला रहता है। इस रिक्तिका का आकार पादप कोशिका में तो होता है बड़ा और जंतु कोशिका में इसका आकार क्या होता है, छोटा होता है। जबकि पादप कोशिका में आकार की यदि हम बात करें तो पादप कोशिका इस प्रकार से हमें आयताकार प्रकार की दिखाई देती है और ये अंडाकार या वृत्ताकार प्रकार की हमें जंतु कोशिका दिखाई देती है। आइए डायग्राम में अंतर थोड़ा और समझने की, क्लियर करने की हम कोशिश करते हैं। ये आप देख पा रहे हैं जंतु कोशिका और पादप कोशिका का डायग्राम। जंतु कोशिका और पादप कोशिका के डायग्राम में हम देखें तो आपको अंतर स्पष्ट दिखाई दे रहा है। इसकी आकृति कैसी, आयताकार, इसकी कैसी, गोलाकार। यहाँ हम देखते हैं कि कुछ जो संरचनाएं होती हैं वो दोनों में कॉमन है, लेकिन कुछ संरचनाएं दोनों में अलग-अलग होती है। जैसे रिक्तिका का जो आकार होता है वो पादप कोशिका में आप देख पा रहे हैं, यहाँ पादप कोशिका में रिक्तिका का आकार बहुत बड़ा है, जबकि यहाँ रिक्तिका का जो आकार है वो बहुत छोटा हमें दिखाई देता है। तो ये थी पादप कोशिका और जंतु कोशिका में कुछ आधारभूत डिफरेंस। आगे चलते हैं और बात करते हैं, जैसा हमने देखा था कोशिकाओं की संख्या के आधार पर भी कोशिकाओं को दो प्रकारों में, सभी जो जीवों को दो प्रकारों में बांटा जा सकता है। एक होते हैं एक कोशिकीय जीव जो केवल एक ही कोशिका से मिलकर बने होते हैं। इस प्रकार आप देख पा रहे हैं यूनिसेलुलर भी बोलते हैं इन्हें। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म मतलब इनमें एक ही कोशिका होती है केवल, वही जीवन के सारे काम करती है। जबकि यहाँ बहुकोशिकीय जीव में अलग-अलग कार्यों के लिए अलग-अलग कोशिकाएं पाई जाती हैं, अर्थात एक से अधिक कोशिकाओं से मिलकर जीव बना होता है तो वो बहुकोशिकीय, और एक ही कोशिका से मिलकर बना होता है तो वो एक कोशिकीय। एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है यीस्ट। चूंकि एक कोशिका से बना होगा तो इनके शरीर का जो संगठन होगा वो बिल्कुल ही सरल प्रकार का होगा, और यहाँ जो संगठन होता है शरीर का वो कॉम्प्लेक्स प्रकार का हमें दिखाई देता है, क्योंकि अलग-अलग कार्य के लिए अलग-अलग कोशिका की यहाँ उपस्थिति रहती है। सीधे कोशिका ही बाह्य वातावरण से संबंधित रहती है, अर्थात बाह्य वातावरण से किसी भी प्रकार का संपर्क स्थापित करना हो, जैसे बैक्टीरिया में हम देखते हैं, अमीबा में हम देखते हैं, सीधा संपर्क वातावरण से उनका रहता है। जबकि बहुकोशिकीय जो जीव होते हैं उनमें कोशिका का संपर्क सीधे वायुमंडल से नहीं होता है। जैसे हम देखते हैं हमारे शरीर में कोशिकाएं कोई हमें बाहर से थोड़ी दिखाई देती हैं, ठीक है, कोशिकाएं रक्त के माध्यम से आदान प्रदान करती हैं और फिर रक्त बाह्य वातावरण से क्या होता है, संपर्कित होता है। तो सीधा संपर्क कोशिका और बाह्य वातावरण में नहीं होता, किसमें, बहुकोशिकीय जीवों में, ठीक है। सारे के सारे जो कार्य शरीर के होते हैं वो कौन करता है, एक ही कोशिका होती है, और यहाँ हम देखते हैं अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग कोशिकाएं होती हैं, ठीक है।
तो चूंकि किसी भी प्रकार के कार्य के लिए अलग-अलग कोशिकाएं नहीं होती है, इसलिए श्रम विभाजन जो होता है वो कोशिकांग स्तर पर होता है, अर्थात एक ही कोशिका में अलग-अलग प्रकार के जो कोशिकांग होते हैं वो अलग-अलग प्रकार का क्या करते हैं, कार्य संपन्न करते हैं। इसीलिए श्रम विभाजन जो होता है वो कोशिकांग स्तर पर होता है और यहाँ कोशिकीय स्तर पर उत्तकीय अंग और अंगतंत्र स्तर पर होता है, अर्थात अलग-अलग कोशिकाओं के अलग-अलग काम, फिर एक ही प्रकार की कोशिकाओं के एक अंग में अलग-अलग काम, फिर अलग-अलग अंगों के अलग-अलग काम, अलग-अलग अंगतंत्र के अलग-अलग काम यहाँ हमें दिखाई देते हैं। इसलिए श्रम विभाजन कोशिकीय, उत्तकीय और अंगतंत्र स्तर पर यहाँ हमें दिखाई देता है। यहाँ एक ही प्रकार की कोशिका होती है तो अलग-अलग प्रकार के आकृति कोशिकाओं का प्रश्न ही नहीं उठता। एक ही कोशिका है तो एक जैसी रहेगी, तो किसी प्रकार का कोशिका विभेदीकरण नहीं होता। यहाँ अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग प्रकार आकृति की कोशिकाएं, इसलिए कोशिका विभेदीकरण यहाँ हमें दिखाई देता है। ये एक कोशिकीय जीव स्वपोषी भी हो सकते हैं, परपोषी भी। अब स्वपोषी मतलब जो प्रकाश संश्लेषण करने में सक्षम हो और अपना भोजन सूर्य की रोशनी से बनाए, वो तो क्या हो गए, स्वपोषी। तो कुछ एक कोशिकीय जीव तो ऐसा कार्य करते हैं, इसलिए हो गए स्वपोषी, और कुछ दूसरे जीवों से अपना भोजन ग्रहण करते हैं, वो कौन से हो गए, परपोषी। तो एक कोशिकीय कोशिकाएं कुछ तो क्या होती हैं, स्वपोषी, और कुछ होती हैं परपोषी। इसी प्रकार बहुकोशिकीय जीव जो होते हैं उनमें भी कुछ कोशिकाएं कुछ किस कैटेगरी में रखे जाते हैं, स्वपोषी अर्थात अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, और कुछ किस कैटेगरी में रखे जाते हैं, परपोषी अर्थात अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते। एक कोशिकीय जीवों में जो कोशिका का प्रकार होता है वो प्रोकैरियोट भी हो सकता है, यूकैरियोट, अर्थात जो एक सिंगल कोशिका उसमें अवेलेबल है वो किस प्रकार की हो सकती है, प्रोकैरियोट प्रकार की कोशिका भी हो सकती है और यूकैरियोट प्रकार की कोशिका भी हो सकती है। लेकिन बहुकोशिकीय जीवों में केवल और केवल प्रकार की यूकैरियोट प्रकार की कोशिकाएं ही होंगी। नेक्स्ट हम बात करें जनन के बारे में। मुख्यतः जो एक कोशिकीय जीव हैं वो अपना रिप्रोडक्शन या जनन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के माध्यम से करते हैं, लेकिन कुछ एक कोशिकीय जीव सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या लैंगिक जनन के माध्यम से भी अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाते हैं। इसी प्रकार बहुकोशिकीय जीवों में भी लैंगिक और अलैंगिक दोनों प्रकार के जनन ही हमें देखने को मिलते हैं। तो ये थे एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीव और उनमें पाए जाने वाले मूलभूत अंतर। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कोशिका सिद्धांत के बारे में। कोशिका के बारे में हम देख चुके, कोशिका के प्रकारों के बारे में देख चुके, और इसी से संबंधित एक सिद्धांत दिया गया किसके द्वारा, स्लीडन और स्वान के द्वारा। तो ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है कि कोशिका सिद्धांत किसने दिया। तो कोशिका सिद्धांत किसने दिया, स्लीडन एंड स्वान ने दिया। और स्लीडन और स्वान द्वारा दिए गए इस कोशिका सिद्धांत को आगे बढ़ाने का कार्य करा विर्चो ने। आइए देखते हैं क्या कहता है कोशिका सिद्धांत। कोशिका सिद्धांत ये कहता है कि प्रत्येक प्रकार के जो जीव होते हैं उनकी उत्पत्ति कोशिका से ही होती है। यानी कोई भी जीव हो इस धरती पर वो किससे बना है? कोशिका से बना है, ठीक है। और इस प्रत्येक जीव जो कि धरती पर पाया जाता है उसका शरीर भी किससे बना होगा? अगर उसकी उत्पत्ति कोशिका से हुई है तो उसका शरीर निश्चित रूप से एक या एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बना होगा। और कोशिका जो होती है उस जीव की एक स्वतंत्र इकाई होती है, अर्थात मूलभूत रूप से मूलभूत जीवन की जो इकाई होती है वो क्या होती है? कोशिका स्वतंत्र रूप से वो कार्य करती है। प्रत्येक कोशिका के अपने अलग फंक्शन होते हैं, अपनी अलग उपापचय होती है, अपना अलग पोषण वो प्राप्त करती है। इस प्रकार एक स्वतंत्र इकाई के रूप में कोशिका कार्य करती है। कोशिका का जब निर्माण होता है उसमें केंद्रक की भूमिका सबसे महत्वपूर्ण होती है, अर्थात केंद्रक के माध्यम से ही कोशिका का मूल रूप से क्या होता है, निर्माण होता है। इन चार बातों को किसने कहा? स्लीडन और स्वान ने कहा अपने कोशिका सिद्धांत के अंतर्गत। इसको थोड़ा और विस्तार दिया किसने? विर्चो ने, और कहा कि जितनी भी कोशिकाएं होती हैं धरती पर, जितने भी प्रकार की कोशिकाएं हमें दिखाई देती हैं, वो कोशिकाएं पहले से मौजूद किसी ना किसी कोशिका से, जिन्हें पूर्ववर्ती कोशिकाएं कहा जाता है, उनसे बनती हैं। ये था कोशिका सिद्धांत। दिया गया किसके द्वारा? स्लीडन एंड स्वान के द्वारा। बढ़ाया गया किसके द्वारा? विर्चो के द्वारा। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक अन्य महत्वपूर्ण विज्ञान से संबंधित कारक जो दैनिक जीवन में बहुत उपयोगी है, वो है मनुष्य में लिंग निर्धारण। किस प्रकार से मनुष्य में लिंग का निर्धारण होता है कि ये मेल है या फीमेल, तो उसका निर्धारण करने वाले जो कारक होते हैं वो होते हैं गुणसूत्र। कौन होते हैं? गुणसूत्र, या इन्हें कहा जाता है क्रोमोसोम। क्रोमोसोम या गुणसूत्र। अब क्रोमोसोम नाम की जो संरचना है वो मनुष्य में कोशिका के स्तर पर पाई जाती है। कोशिका, कोशिका के अंदर क्या होता है? केंद्रक। क्या होता है? केंद्रक। और केंद्रक के अंतर्गत क्या होता है? डीएनए। और इस डीएनए को जब कुंडलित रूप जो हो जाता है डीएनए का, उसे ही हम क्या कह देते हैं? गुणसूत्र कह देते हैं। तो मनुष्य जो है, मनुष्य की जो प्रत्येक कोशिका है उस प्रत्येक कोशिका में तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। कितने जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं? तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं, या हम कह सकते हैं छियालीस गुणसूत्र। कुल गुणसूत्र कितने? छियालीस और तेईस जोड़ी, तेईस जोड़ी तो पेयर तो कितने? ट्वेंटी थ्री और संख्या कितनी? फोर्टी सिक्स। अब ये जो छियालीस गुणसूत्र होते हैं या तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं, उनमें से बाईस जो जोड़े होते हैं वो तो चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, आदमी हो चाहे औरत हो, दोनों में क्या होते हैं? एक जैसे होते हैं। क्या होते हैं? एक जैसे होते हैं। लेकिन गड़बड़ कहाँ होती है? तेईसवें जोड़े में। तेईसवां जोड़ा जो गुणसूत्र का होता है, जिसे क्या बोला जाता है? लिंग गुणसूत्र या सेक्स क्रोमोसोम बोला जाता है। सेक्स क्रोमोसोम या लिंग गुणसूत्र बोला जाता है। इस लिंग गुणसूत्र या सेक्स क्रोमोसोम के द्वारा ही ये निर्धारित किया जा सक, किया जाता है कि व्यक्ति मेल होगा या फीमेल होगा, क्योंकि 22 तो दोनों में, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों में क्या होते हैं, एक जैसे। तेईसवां जोड़ा जिसे सेक्स क्रोमोसोम बोला जाता है, उसमें भिन्नता क्या होती है, देखिए बाकी के जो 22 जोड़े होते हैं वो 22 जोड़े एक जैसे होते हैं, अर्थात 44 गुणसूत्र चाहे नर हो चाहे मादा हो दोनों में एक जैसे होंगे। लेकिन जो तेईसवां जोड़ा होता है वो तेईसवां जोड़ा पुरुष में तो क्या होता है एक्स वाई, जबकि फीमेल में क्या होता है एक्स एक्स। तो ये अंतर यहां दिखाई देता है, 22 अर्थात 22 जोड़े अर्थात चौवालीस चौवालीस गुणसूत्र दोनों में एक जैसे, तेईसवां जोड़ी पुरुष में एक्स वाई और मादा में कौन सा हो गया या फीमेल में कैसा हो गया एक्स एक्स। तो डिफरेंस कहाँ आया, फीमेल में। फीमेल में एक एक्स की जगह क्या आ गया, एक वाई। यही निर्धारित करता है मनुष्य में आने वाली पीढ़ी में लिंग को या सेक्स को कि मेल होगा या फीमेल होगा। तो देखिए जब भी किसी व्यक्ति की संतति बढ़ती है अर्थात पीढ़ी बढ़ती है जनन के माध्यम से, तो क्या होता है, मेल और फीमेल का जो संपर्क होता है उसके माध्यम से होता है। मेल से आता है शुक्राणु, मेल से आता है शुक्राणु या जिसे हम कह देते हैं स्पर्म, स्पर्म। इसी प्रकार फीमेल से आता है अंडा जिसे हम कह देते हैं एग। अब जब मेल में ये शुक्राणु बनता है तो उस समय अर्धसूत्री विभाजन होता है, अर्थात जो 46 जोड़े गुणसूत्र हैं वो किस में बदल जाते हैं, दो पेयर्स में। मान लो ये, अ, मेल था, मेल में क्या हो गया चौवालीस एक्स वाई, ये 46 गुणसूत्र थे टोटल। अब यहाँ क्या होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा, तो क्रोमोसोम, अ, सॉरी जो स्पर्म बनेंगे उसमें क्या कंडीशन हो सकती है, या तो 22 प्लस एक्स, 22 प्लस एक्स आ जाए, 22 तो एक जैसे आएंगे। इधर दूसरी कंडीशन क्या बनेगी, 22 तो एक जैसे ही, इसमें हो सकता है एक्स की जगह क्या आ जाए, वाई आ जाए। फीमेल में जब इस प्रकार का अर्धसूत्री विभाजन होता है अंडा बनते समय, तो इसमें, इसमें क्या होता है, एक ही प्रकार की संभावना होती है, दोनों जो अंडे बनेंगे उसमें 22 प्लस एक्स और 22 प्लस एक्स ही होगा, यानी अंतर कहाँ आएगा, ये जो वाई क्रोमोसोम है उसके अंतर के कारण ही आने वाली संतति का लिंग निर्धारण होता है। यानी वाई गुणसूत्र जो पुरुष का होता है वो ही मुख्य रूप से क्या होता है, लिंग निर्धारण की प्रक्रिया को निर्धारित करता है। कैसे करता है इसे भी हम देखेंगे आने वाली स्लाइड में। लेकिन यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि इस प्रकार से जब हम देखते हैं कि सभी प्रकार के जो गुणसूत्र होते हैं वो हम देखते हैं 22 जोड़े गुणसूत्र तो एक जैसे होते हैं, 23वें में ये डिफरेंस आ गया। यहाँ हम देखते हैं ये फीमेल में एक्स एक्स और मेल में क्या हो गया, एक्स वाई गुणसूत्र आ गया। अब कैसे ये लिंग निर्धारित को प्रभावित करते हैं, तो आइए देखते हैं। लिंग निर्धारण की जो प्रक्रिया है अभी हमने देखी थी कि नर जब भी स्पर्म बनेगा तो इसमें हो गया बाईस प्लस एक्स हो सकता है या बाईस प्लस वाई। यहाँ बाईस प्लस एक्स और बाईस प्लस एक्स ही होंगे क्योंकि इसके क्या है कंपोनेंट एक्स एक्स या एक्स वाई, तो ये वाई एक तरफ आ सकता है। अब विभिन्न प्रकार के संयोग बन सकते हैं। कैसे कि ऐसा शुक्राणु, ऐसा स्पर्म्स जिसमें बाईस प्लस एक्स प्रकार के गुणसूत्र हैं वो क्या हो सकता है, इससे संयोग कर सकता है। तो बाईस बाईस चौवालीस और एक्स और एक्स क्या बन जाएगा, चौवालीस प्लस एक्स एक्स। तो एक्स एक्स बन गया तो इसका मतलब क्या हो गया, फीमेल। एक्स वाई बन जाएगा तो क्या हो जाएगा, मेल। अब देखिए यही स्पर्म्स यदि क्या होते हैं, इससे ना संयोग करके इससे संयोग करेगा तो भी संभावना कौन सी होगी, यही एक्स और एक्स, एक्स एक्स, तो क्या हो गया, फीमेल। अब मान लो दूसरे प्रकार के, ये वाले प्रकार के जो स्पर्म्स हैं ये संपर्क करते हैं इससे या इससे, तो क्या संभावना बन गई, चौवालीस एक्स प्लस वाई, चौवालीस एक्स प्लस वाई, यानी लड़का होने की संभावना। तो पुरुष और महिला के स्पर्म्स और एग जब मिलते हैं तो पचास प्रतिशत तो ये संभावना होती है कि लड़की होगी और पचास प्रतिशत लड़का, अर्थात फिफ्टी फिफ्टी संभावना होती है लड़का और लड़की होने की। लेकिन ये लड़का और लड़की होने का जो अंतर आता है वो किसके कारण आता है, महिला के कारण नहीं, वो किसके कारण, पुरुष का जो वाई क्रोमोसोम है उसके कारण आता है। वाई क्रोमोसोम की कुछ मुख्य बातें हम देखें तो वाई क्रोमोसोम जो होता है वो एक्स क्रोमोसोम से लंबाई में क्या होता है, छोटा होता है, छोटा होता है। साथ ही साथ एक्स जो क्रोमोसोम है उस पर वाई क्रोमोसोम की अपेक्षा जो जीन होते हैं वो भी ज्यादा होते हैं। देखिए जीन क्या होते हैं, जितने भी गुणसूत्र होते हैं उन गुणसूत्रों के कुछ छोटे-छोटे पार्ट जो कि किसी एक पर्टिकुलर लक्षण को या विशेषता को प्रकट करते हैं वो क्या कहलाते हैं, जीन कहलाते हैं। तो जीनों की जो संख्या होती है वो एक्स गुणसूत्र पर वाई गुणसूत्र की अपेक्षा क्या होती है, अधिक होती है। ये था मनुष्य में लिंग निर्धारण। लेकिन कुछ जीव जंतुओं में लिंग का निर्धारण ताप के आधार पर भी किया जाता है और उसका एग्जाम्पल है घोंघा। घोंघे में जो लिंग का निर्धारण होता है वो अकॉर्डिंग टू टेम्परेचर होता है। जो टेम्परेचर है वो निर्धारित करता है मेल और फीमेल को, किसमें, घोंघे में। तो ये थी मनुष्य में लिंग निर्धारण की प्रक्रिया। अब हमारे अंतिम बिंदु की ओर चलते हैं, अंतिम टॉपिक की ओर चलते हैं आज की क्लास के, जिसमें हम बात करेंगे जूलॉजी से संबंधित विभिन्न शाखाओं के बारे में, ब्रांचेस के बारे में। जैसे एपीकल्चर। एपीकल्चर का तात्पर्य है मधुमक्खी का पालन करना, मधुमक्खी से शहद के लिए मधुमक्खियों को पालना। सेरिकल्चर रेशम कीट पालन से संबंधित है। पीसीकल्चर मछली पालन से संबंधित है। ऑर्निथोलॉजी पक्षियों के अध्ययन से संबंधित है। इक्थोलॉजी मछलियों के अध्ययन से संबंधित है। एंटोमोलॉजी कीटों के अध्ययन से संबंधित है।
ऑफियोलॉजी सांपों के अध्ययन से संबंधित है। एनाटॉमी शरीर के अंदर की जो संरचना है उसको देखने से संबंधित है, आंतरिक संरचना से देखने की संबंधित है। फिजियोलॉजी शरीर की कार्य की, शरीर के अंग किस प्रकार से कार्य कर रहे हैं, अंग तंत्रों की कार्य प्रणाली देखने की जो विद्या है उसे हम क्या कह देते हैं, जो ब्रांच है उसे क्या कह देते हैं, फिजियोलॉजी। न्यूरोलॉजी हमारे शरीर का जो तंत्रिका तंत्र है उसके अध्ययन को क्या कह देते हैं, न्यूरोलॉजी। कार्डियोलॉजी हृदय के अध्ययन को कार्डियोलॉजी कहा जाता है। यूरोलॉजी किडनी से संबंधित जो बीमारियां हैं या किडनी की संरचना का अध्ययन क्या कहलाता है, यूरोलॉजी। इसी प्रकार गायनेकोलॉजी महिलाओं का जो जनन जनन तंत्र या रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है उसका जो अध्ययन किया जाता है वो किसमें किया जाता है, गायनेकोलॉजी। पीडियाट्रिक्स शिशुओं से संबंधित विज्ञान, अर्थात छोटे जो बच्चे होते हैं उनसे संबंधित जो अध्ययन होता है वो पीडियाट्रिक्स। ओडेन ओडेंटोग्राफी, ओडेंटोग्राफी किससे संबंधित, दांत या टीथ से संबंधित जो अध्ययन है उसे क्या कह दिया जाता है, ओडेंटोग्राफी कहा जाता है। ऑर्थोपेडिक्स हड्डी से संबंधित जो अध्ययन है उसको क्या कह दिया जाता है, ऑर्थोपेडिक्स। इसी प्रकार जेरनेटोलॉजी वृद्धावस्था में जो रोग व्यक्ति के होते हैं या वृद्धावस्था की अवस्थाएं हैं उनसे संबंधित जो अध्ययन है उसे जेरोंटोलॉजी के अंतर्गत रखते हैं। एंथ्रोपोलॉजी मानव का विकास, इवोल्यूशन कैसे हुआ, सरल से जटिल प्रकार के जीव किस प्रकार से बने, उसका अध्ययन एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत आता है। एक्स BIOLOGY उपग्रह या अंतरिक्ष में जीवन की संभावना खोजना किसके अंतर्गत आता है, एक्स BIOLOGY. उसके बाद आता है मॉर्फोलॉजी, और मॉर्फोलॉजी के अंतर्गत पृथ्वी पर जितने भी प्राणी व पौधे हैं उनकी संरचना का अध्ययन आता है। तो ये थी जंतु विज्ञान से संबंधित कुछ शाखाएं जो दैनिक दिन प्रतिदिन के जीवन में हमें सुनने को मिल जाती हैं, इसलिए इनका अध्ययन जो है हमारे लिए आवश्यक हो जाता है। अब देखेंगे जूलॉजी से संबंधित कुछ विशिष्ट प्रकार के तथ्य जिनसे परीक्षा में प्रश्न पूछने जा सकते हैं। ऐसा पैटर्न रहा है कि इस प्रकार के प्रश्न परीक्षा में पूछे गए हैं। तो आइए देखते हैं कुछ ऐसे तथ्य जो कि जंतु विज्ञान या जूलॉजी से संबंधित है। सबसे पहले शरीर के सबसे मजबूत तत्व के बारे में बात की जाए तो हमारा दांत जिस जिसमें क्या होता है, एक इनेमल नाम का कंपोनेंट होता है। ये इनेमल नाम का कंपोनेंट सबसे हार्ड जो है मैटर है, सबसे शरीर का मजबूत क्या है, मैटर है। इसी प्रकार फेफड़ों की यदि हम बात करें तो हम पाएंगे हमारे फेफड़ों का जो आंतरिक सतह है उसको यदि पूरी तरीके से खोल दिया जाए तो उसका सतही क्षेत्रफल इतना अधिक होता है कि हमारा जो बाह्य क्षेत्रफल है उससे भी 40 गुना, यानी हमारे शरीर का जो बाह्य क्षेत्रफल हमें देख दिख रहा है उससे 40 गुना बड़ा किसका सतह क्षेत्रफल होता है, फेफड़ों का सतह क्षेत्रफल होता है। हृदय की यदि बात की जाए तो हमारा जो हृदय है वो एक मिनट में, आपको पता है कि हृदय क्या पंप करने का कार्य करता है, रक्त को पंप, ब्लड को पंपिंग करने का कार्य करता है। और लगभग साढ़े चार लीटर जो रक्त है, ब्लड है, वो हृदय के द्वारा एक दिन, एक मिनट में क्या किया जाता है, पंप किया जाता है। तो एक मिनट में लगभग साढ़े चार लीटर ब्लड को हृदय के द्वारा, हार्ट के द्वारा पंप किया जाता है और एक तेईस सेकंड के कम समय में ही जो पंप जो किया गया है, हृदय के द्वारा जो पंप किया गया है ब्लड, वो पूरे शरीर का चक्कर लगा लेता है। छोटी आंत जिसका नाम ही केवल छोटा है, उसकी लंबाई की यदि हम बात करें तो उसकी लंबाई लगभग सात मीटर होती है। इसी प्रकार श्वसन गतिविधि की यदि हम बात करें तो जब भी हम श्वसन लेते हैं, जब भी हम श्वसन करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं, तो उसमें समय लगता है कितना, तीन सेकंड। तो किसमें, एक्सपायरेशन, एक्सपायरेशन मतलब सांस को बाहर छोड़ना, और दो सेकंड किसमें लगता है, इंस्पायरेशन। अर्थात एक बार जब हम श्वसन लेते हैं उसमें कुल समय पांच सेकंड लगता है, जिसमें तीन सेकंड लगते हैं सांस को बाहर छोड़ने में और दो सेकंड लगते हैं सांस को अंदर लेने में। ये थे जंतु विज्ञान से संबंधित कुछ तथ्य और जंतु विज्ञान का जो वर्गीकरण, जिसमें अलग-अलग वर्गों में हमने जीवों को रखा, उनकी विशेषताएं देखी, विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं देखी, कोशिका सिद्धांत को हमने देखा। मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।